नमस्ते फ्रेंड्स, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। मैं ये मान के चलता हूं कि हम सभी को अब तक ये मालूम पड़ चुका है कि यूपी के Hathras में एक भगदड़ में 120 से भी अधिक लोगों की इसमें जान जाती है। ये घटना अपने आप में जितना भयानक है उतना ही हमें शर्मसार करने वाली भी है, क्योंकि कहीं पे भी अगर एक घटना में या एक दिन के अंदर 120 से भी अधिक लोगों की जान जाती है तो वो कहीं ना कहीं एक ग्लोबल न्यूज बन जाता है। और एक बात का ध्यान रखिए कि ये जो वेस्टर्न मीडियाज हैं वो कोशिश करते हैं कि किसी भी देश का जिनके साथ उनके संबंध अच्छे नहीं हैं वो इन्हीं सब न्यूज के वो तलाश में रहते हैं और उसके बाद इन सारे घटनाओं का जो सबसे खराब फोटो होता है उसको वो अपने न्यूज़पेपर में या ऑनलाइन पोर्टल में छापते हैं। तो यहाँ से हमें समझने की जरूरत है कि एक तो ये बहुत ही भयानक घटना है, ऊपर से हमें ग्लोबल तौर पे शर्मसार करने का भी एक बहुत ही अच्छा हम लोगों ने मौका दे दिया। इस बंदे का नाम है सूरजपाल सिंह और लोग इसी को सुनने के लिए आए थे। ये अपना नाम अपने फॉलोअर से Baba Narayan Sakar Hari भी कहलवाता है और कहीं-कहीं ये अपने फॉलोअर से अपने आप को भोले बाबा भी कहलवाता है। एक चीज जो आपको हमें समझना चाहिए, चाहे आप किसी भी रिलीजन के हो, चाहे आप किसी भी जाति के हो, धर्म एक अलग चीज होता है। हमें किसी भी इंसान में अपने भगवान को या अपने ऊपर वाले को नहीं ढूंढना चाहिए। और उसके बाद आप इस बंदे का शक्ल देखिए, कहीं से भी ये लग रहा कि इसके अंदर वो चाहत या वो क्षमता है जहां पे ये इस देश का या इस देश के जो लोग हैं उसका भला करना चाहता है। अगर आप इन लोगों का जो डेली लाइफ स्टाइल देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि जो सबसे लग्जेरियस आइटम होता है, जो अवेलेबल होता है, ये वो सारे आइटम्स का इस्तेमाल करते हैं। इन सब के बीच में इस चीज से हम कहीं से भी इनकार नहीं कर सकते हैं कि जो हमारा एडमिनिस्ट्रेशन है वो भी इक्वली रिस्पॉन्सिबल है। ऐसा कैसे हो सकता है कि कहीं पे एक सत्संग हो रहा जहां पे 2.5 लाख या उससे भी अधिक भीड़ आ रहा और वहां के जो एडमिनिस्ट्रेशन है उनको खबर नहीं है। जो कहा जा रहा वो ये कहा जा रहा है कि जो कैपेसिटी था वो सम अराउंड 80,000 के आसपास का कैपेसिटी था। और वैसे भी अगर आप इन लोगों का बैकग्राउंड चेक करेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि कहीं ना कहीं ये लोग बढ़ चढ़कर जो इनकम टैक्स होता है उसमें घोटाला करते हैं, क्योंकि भारत एक डेमोक्रेटिक कंट्री है जहां पे आम जनता के पास ये हक मिलता है कि वो अपने वोट का इस्तेमाल करके सरकार को चुने। तो सरकार भी क्या करते हैं कि उन सब मुद्दों को टच नहीं करते हैं जो एक सेंसिटिव मुद्दा होता है। और भारत में अभी भी जो मोस्ट सेंसिटिव मुद्दा है वो कहीं ना कहीं रिलीजन और कास्ट है। तो आप और हम इस हकीकत से मुंह नहीं मोड़ सकते हैं कि अगर कहीं पे भी ये घटना होता है तो आप और हम भी इक्वली जिम्मेदार हैं, क्योंकि वोट डालने के वक्त हम डेवलपमेंट के बारे में बात नहीं करते बल्कि बढ़ चढ़कर हम रिलीजन और कास्ट तक ही सीमित रह जाते हैं। क्योंकि इस घटना को घटे 24 घंटा से ऊपर हो गया है, इसीलिए सूरजपाल का स्टेटमेंट आता है जहां पे ये anti-social elements को जिम्मेदार ठहराता है। जब आप ये कहते हैं कि anti-social elements, तो आपको ये भी बताना होता है कि आप किस लोगों के बारे में बात कर रहे हो और एग्जैक्टली anti-social elements का मतलब होता क्या है। SDM के द्वारा जो इनिशियल रिपोर्ट पब्लिश किया गया है, उसके हिसाब से ये बताया जा रहा कि जो सूरजपाल के सिक्योरिटी वाले होते हैं, वो सूरजपाल के फॉलोअर्स को धक्का देते हैं। उसके पीछे का वजह ये होता है कि जो सत्संग होता है वो लगभग साढ़े बारह बजे शुरू होता है, जो लगभग एक घंटे तक चलता है। तो जब सूरजपाल पंडाल से बाहर निकल रहे थे तो इसके जो फॉलोअर्स होते हैं वो कोशिश करते हैं कि सूरजपाल का एक झलक ले सके और उसके बाद ये जहां से गुजर रहे थे उस जमीन का वो मिट्टी को चूम रहे थे और अपने माथे पे लगा रहे थे। तो ये भी बताता है कि आज भी सोसाइटी में कितना ज्यादा अंधविश्वास है और कहीं ना कहीं जो सरकार है, जो हमारे एजेंसीज हैं, वो आज भी हमारे लोगों को जागरूक नहीं कर रहे हैं और इन सब घटनाओं के ऊपर या इन सब इवेंट्स के ऊपर वो कंट्रोल नहीं कर रहे हैं। तो जब फॉलोअर्स इनके पैर छूने का कोशिश करते हैं तो काफी भीड़ एक ही बार में इकट्ठा हो जाता है। तो उसके बाद क्या होता है कि सूरजपाल के जो सिक्योरिटी वाले होते हैं वो धक्का देते हैं। तो क्योंकि भीड़ लगभग ढाई लाख के आसपास था और सफोकेशन का माहौल बन गया था, तो उसी में से कुछ ऐसा हुआ जिससे कि भीड़ बेकाबू हो गया और किसी को एग्जैक्टली ये समझ में नहीं आया कि उनको क्या करना चाहिए। और सबसे अजीब बात यह है कि जब ये मालूम पड़ गया कि भगदड़ मच गया है तो जो सबसे पहले जो भागने वाले इंसान थे वो खुद सूरजपाल थे और ये बाकायदा जो वहां पे लोग थे या जो इनके श्रद्धालु थे उनके द्वारा ये कहा गया है। तो एक आम जनता को ये समझना चाहिए कि ये लोग कोई भगवान या उसका रूप नहीं होते हैं, बल्कि ये कहीं ना कहीं सिर्फ पैसे बनाने का एक जरिया ढूंढ रखे हैं, जहां पे ये बहुत ही अच्छी तरीके से धर्म का इस्तेमाल करते हैं सिर्फ अपने बेनिफिट के लिए। और जो सरकारें हैं, चाहे ऑपोजिशन वाले रहे चाहे वो सत्ता पक्ष वाले रहे, उनका इनको संरक्षण मिलता है। लगभग 120 से भी अधिक लोगों की इसमें जान गई है। कितने का तो ऐसा है कि उनके पूरे फैमिली मेंबर्स इसमें चले गए हैं। इनफैक्ट अगर किसी का एक फैमिली मेंबर भी जाता है इन सब घटनाओं में तो उसका जिम्मेदार कौन होता है? आप इस फोटो को देख के समझ सकते हैं कि जब ये मंजर वहां पे एक्चुअली हुआ होगा तो कितना भयानक मंजर रहा होगा। और उसके बाद आप देख सकते हैं कि जमीन बारिश के कारण कितना ज्यादा खराब हो गया होगा। तो नॉर्मल यहाँ पे क्या था कि अगर दो चार लोग भी अगर किसी को अनजाने में अगर धक्का देते तो वो कंप्लीट तरीके से केओस मच जाता और उस केओस में अगर एक दो आदमी भी गलती से अगर गिर जाएंगे तो उनके पास मौका नहीं होता है कि वो अपने आप को संभाल सकें, क्योंकि मामला अपने आप में इतना भयानक और इतना दर्दनाक है और साथ में जिस तरीके से वेस्टर्न मीडियाज इसको दिखा रहे हैं तो कहीं ना कहीं जो यूपी गवर्नमेंट है उनकी भी आंख खुलती है तो वो ये कहते हैं कि अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए इस चीज में। लेकिन बात यह है कि अगर सरकार आपकी है, एडमिनिस्ट्रेशन आपका है, पुलिस आपका है, तो ये बात तो लोग आपसे पूछे हैं कि आखिर में ये जो घटना घटी है इसका अकाउंटेबल कौन है? आप नहीं है तो फिर कौन है? क्योंकि कहीं ना कहीं हर घटना भारत में एक रिलीजियस और एक पॉलिटिकल एंगल ले, ले लेता है और ये इंसिडेंट भी कुछ ऐसा ही देखने को मिल रहा, जहां पे जो सत्ता पक्ष है वो अपोजिशन को ब्लेम कर रहे हैं और जो अपोजिशन है वो ब्लेम कर रहा सत्ता पक्ष को। इसके बाद अगर आप इसी के रिलेटेड अगर आप आर्टिकल्स को पढ़ेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि किसी भी तरीके से जो पर्याप्त पुलिस फोर्सेस थे वो नहीं था, जो इमरजेंसी एग्जिट था वो नहीं था, जितने पुलिस वाले को ढाई लाख भीड़ के आसपास कंट्रोल करना, करने के लिए होना चाहिए था वो नहीं था। और उससे भी बड़ी बात है कि सूरज पाल जो अपने आप को भोले बाबा भी कहलवाता है, इसके ऊपर सेक्सुअल असॉल्ट के भी केसेस चल रहे थे। इससे मुझे एक और बाबा का नाम याद आता है जिसका नाम है बाबा राम रहीम। अगर आप उसके बारे में पढ़ेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि जिस तरीके से उसे बैक टू बैक पेरोल मिलता है, हमारे बीच बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनके नाम पे अगर सिर्फ केस दर्ज हो जाए तो वो जितना उस केस में चार्जेस नहीं होता उससे कहीं ज्यादा वो जेल में बिताते हैं। लेकिन क्योंकि कहीं ना कहीं इनका पॉलिटिकल संरक्षण होता है, इनके पास पैसे होते हैं, तो चाहे प्रेजेंट गवर्नमेंट हो गया, चाहे किसी भी आप राज्य की बातें कर लें, हर पॉलिटिकल पार्टी का इनको संरक्षण मिलता है और इनको कॉन्टिन्यूअस तरीके से मिलता ही रहता है। इस बीच में अगर कोई सबसे अधिक बेवकूफ बनता है तो वो आपके हमारे जैसे लोग बेवकूफ बनते हैं जो बात बात में धर्म के नाम पर लड़ने को तैयार हो जाते हैं। और आज भी जो हम वोट डालते हैं उसका बेस सिर्फ और सिर्फ धर्म और जाति ही रहता है और डेवलपमेंट का मुद्दा कहीं पीछे छूट जाता है। और अगर कोई सवाल पूछता है सरकार से, चाहे वो किसी भी राज्य या सेंटर के हो, तो बहुत आसानी से ये बोल दिया जाता है कि आप विपक्ष पार्टी को सपोर्ट करने वाले होंगे, इसीलिए आप सवाल पूछ रहे हैं। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Good bye.